बने। इसी की चर्चा करते हुए आज हम जुड़ेंगे कुछ एक्सपर्ट से, बिहेवियरल इकोनॉमिक्स एक्सपर्ट से, जो अपनी राय देंगे कि कैसे बिहेवियरल इकोनॉमिक्स पॉलिसी में यूज किया गया है और आगे इसकी क्या अपॉर्चुनिटीज है। पर हम चर्चा करें इसके पहले आपको बताना चाहूंगी कि Indian School of Public Policy, जो भारत का एक लीडिंग इंस्टीट्यूट है public policy में, ये एक नया कोर्स शुरू कर रहा है। कोर्स का नाम है lokneeti. जैसा कि नाम है, यह कोर्स के माध्यम से कोशिश की जा रही है कि जो हमारे हिंदी भाषी लोग हैं, जिनको पॉलिसी के क्षेत्र में अभिरुचि तो है पर भाषा की बंधन के कारण वह इस विषय को और आगे नहीं पढ़ पाए हैं, कोशिश किया जाएगा कि सरलतापूर्वक हिंदी या बेहतर कहें तो इंग्लिश के माध्यम से हम कैसे उन तक यह कोर्स पढ़ा को पहुंचाएं। यह जो कोर्स है, ये कोर्स है 4 महीने की अवधि का ये कोर्स है और इस कोर्स में हम थियोरी को कम और स्किल को ज्यादा प्राथमिकता देंगे। जैसे कोर्सेज जैसे कि बिहेवियरल इकोनॉमिक्स हो गया, डेटा हो गया, मॉनिटरिंग एंड इम्पैक्ट इवैल्यूएशन हो गया और करंट लॉज एंड स्कीम्स हो गई। ये सब कोर्सेज, ऐसे 6 कोर्सेज हैं, आप हमारे वेबसाइट पे देख सकते हैं। उन कोर्सेज को पढ़ाया जाएगा और यह कंप्लीटली ऑनलाइन नहीं है। मुझे पता है कि सभी लोग जूम वेबिनार्स और जूम क्लासरूम से दोनों से थक चुके हैं और मैं आपको बता दूं हमारे श्रोतागण की आप ही नहीं थक चुके हैं, ट्रेनर भी थक चुका है। पर इसीलिए इंडिया में एक ट्रूली हाइब्रिड मोड कैसे पढ़ाई की जाए, ये हम इस प्रोग्राम में, तो यह प्रोग्राम में both synchronous and asynchronous classes होंगी, जिसका मतलब है कि प्रत्यक्ष रूप से शिक्षक आएंगे वीकेंड पे, आपसे बातें करेंगे और आपको एक्सरसाइज और डिस्कशंस में आप भाग लेंगे और वीकडेज में आपको वीडियोस के माध्यम से, लिटरेचर के माध्यम से आपको पढ़ाया जाएगा। तो ये कंप्लीटली ऑनलाइन नहीं है, इसमें आप प्रत्यक्ष रूप से बातचीत कर पाएंगे वीकेंड पे और एक बहुत ही थॉट आफ्टर, काफी गहराई से सोचा समझा गया यह कोर्स है। कोर्स के बारे में अगर मुझे बोलने का मौका मिले तो शायद पूरी शाम कम होगी, तो मैं उस पे थोड़ा पूर्ण विराम डालना चाहूंगी अभी के लिए। हम एक webinar करेंगे इस जो बस केवल इस कोर्स पे पे होगा और आपके हम जितने भी क्वेरीज होंगे हम आंसर कर पाएंगे। बस आपको लास्ट बात बताना चाहूंगी कि एडमिशन 10 अक्टूबर से खुल रहा है और 15 नवंबर तक एडमिशन्स बंद हो जाएंगे। और आपको बता दूं कि सीट्स बहुत लिमिटेड है। आपको तो पता ही होगा कि ISPP में हमारे विषय की गहराई पे हम पूरा ध्यान देते हैं, इसलिए बड़ी क्लासरूम नहीं होगी। विद्यार्थीगण बस 40 सीट्स हैं ऑल इंडिया। यदि आप चाहें तो आप हम चैट बॉक्स में डाल देंगे, आप मुझसे संपर्क करेंगे और मैं आपको इसके बारे में और बता सकती हूँ। पर चलिए आज चलते हैं हमारे एक्सपर्ट्स के पास। पहले तो आपको बताना चाहूंगी Cheistha Kochhar हमारे साथ जुड़ी हुई हैं और चेष्टा जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। चेष्टा जी को किसी के परिचय की आवश्यकता नहीं है। जब भी नज की बात होती है भारत में तो Cheistha Kochhar जी का नाम अपने आप आ जाता है। पर तभी चेष्टा जी आप अनुमति दे कि मैं बता पाऊं। Cheistha Kochhar ji senior advisor हैं behavioural insights unit at NITI Aayog. वो पॉलिसी स्ट्रैटेजिस्ट हैं और काफी एक्सटेंसिव एक्सपीरियंस है इनका designing and scaling national programs में, और ये काफी ग्लोबल संस्थाओं के साथ काम कर चुकी हैं, जैसे कि मैकेंजी, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का बहुत other programs, University of Chicago, सभी के साथ ये काम कर चुकी हैं। और आपको बता दूं कि चेष्टा जी ने strategy formulations and implementation of technology and governance projects lead किया है Chief Ministers of Delhi, Education Minister of India and Prime Minister of India के साथ के प्रोग्राम्स के साथ। और बहुत ही गर्व हो रहा है बताते हुए कि चेष्टा जी जो हैं वो मेंबर थी फाउंडिंग टीम ऑफ आधार की। तो चेष्टा जी, हमारा सौभाग्य है कि आप आज हमारे साथ उपस्थित हैं। चेष्टा जी ने अपनी MA complete की है international development and policy U Chicago के साथ और यंग इंडिया फेलोशिप की रिसिपेंट रह चुकी हैं। इनका बैकग्राउंड है economics and mathematics from Delhi University. Cheshta ji, बहुत बहुत स्वागत है आपका आज हमारे साथ जुड़ने के लिए।
Thank you, Neeti. Thank you.
Karan ji हैं, आपको बता दें कि करण जी एक बहुत ही उम्दा शिक्षक हैं, ट्रेनर हैं और ये एक बहुत ही अच्छी संस्था है बीस्ट। बीस्ट का फुल फॉर्म आप करण जी आप बताएंगे हमें जब हम आपके पास आएंगे तो। पर मैं आपको बता दूं कि बीस्ट जो ऑर्गेनाइजेशन है जिसके ये CEO and founder हैं, वो it is a leading organisation ये बिहेवियरल इकोनॉमिक्स रिसर्च और कंसल्टिंग में, और इन्होंने काफी संस्थाओं को हेल्प किया है बिहेवियरल इंसाइट्स को कैसे अपनाया जाए कॉम्प्लेक्स चैलेंजेस को सॉल्व करने में। मतलब बिहेवियरल इकोनॉमिक्स इनसाइट्स को कैसे हम एक टूल, एक माध्यम बना के जो काफी उलझे हुए पॉलिसी चैलेंजेस होती हैं उसको कैसे यूज किया जाए, उसका कैसे हम सॉल्यूशंस निकालें, इसमें इनका जो ऑर्गेनाइजेशन है ये काफी उम्दा काम करता है। और ISPP के लिए गर्व की बात है कि ये हमारे एडजंक्ट प्रोफेसर हैं और ISPP के फैकल्टी हैं। और अब समय ज़्यादा नहीं है, पर इतना ज़रूर कहना चाहूँगी कि one of the best faculties हैं, यंगेस्ट एंड बेस्ट मैं बोलना चाहूँगी। इनका क्लासेस बच्चे बहुत ही पैशन के साथ अटेंड करते हैं। करण जी, बहुत बहुत शुक्रिया जुड़ने के लिए। और हमारे जो तीसरे हैं पैनलिस्ट, आशा है कि वो थोड़ी देर में जुड़ेंगे, Dr Sameer Sharma ji, वो करंटली चीफ सेक्रेटरी हैं आंध्रा गवर्नमेंट के। डॉक्टर शर्मा जी जो हैं वो एक बहुत ही उम्दा स्कॉलर एडमिनिस्ट्रेटर हैं, 85 बैच IAS से बिलोंग करते हैं। He has vast experience in public and corporate affairs. 37 years का एक्सपीरियंस है पब्लिक एंड प्राइवेट गवर्नेंस में, जिसमें से 17 साल इन्होंने अर्बन सेक्टर गवर्नेंस में हर एक गवर्नमेंट के साथ स्टेट एंड सेंट्रल लेवल पे काम किया है। He has got doctorate from United States और तीन काफी अच्छी किताबें लिखी हैं सर ने। एक का मुझे सौभाग्य प्राप्त हुआ रिव्यू करने का जो अर्बन गवर्नेंस पे था। और he also holds Doctor of Letters from Shankaracharya University, Kanchi. Sir के बारे में जितना कहा जाए कम है, बट एक बात जरूर बताना चाहूंगी कि he has got several awards. One was by the President of India for community organization in slums, slum free state बनाने के तरफ उन्होंने एक बहुत ही उम्दा कार्य किया आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट के साथ। और दूसरा उनका अवार्ड जो बहुत ही सराहनीय था वो था Jawaharlal Nehru National Urban Renewal Mission की तरफ, जिसमें उनको Honourable Prime Minister of India जो उस समय थे उनसे उनको अप्रिसिएशन मिला। सर अभी हमारे साथ जुड़े नहीं हैं, पर मुझे आशा है कि सर थोड़ी देर में जुड़ेंगे, अभी वो मीटिंग में हैं। ये उनका I think dedication है बिहेवियरल इकोनॉमिक्स की तरफ कि despite he is being so busy he committed his time, but वो अभी हमें सूचित किए हैं कि अभी वो मीटिंग में हैं और वो कोशिश कर रहे हैं जल्द से जल्द हमसे जुड़ने का। बहुत बहुत धन्यवाद चेष्टा जी। अब मैं चाहूंगी कि मंच आप संभालें, आपने बहुत अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट संभाले हैं और लीड किया है, और अब मैं अब जो बोझ, like the responsibility of holding the discourse today, I pass it to you. और चेष्टा जी आपको।
धन्यवाद नीति, उतना मैंने किया नहीं है जितना आपने बोल दिया, लेकिन मैं कोशिश करूंगी कि आज की चर्चा थोड़ी इंगेजिंग रहे। सबसे पहले मैं अपने पैनलिस्ट डॉक्टर शर्मा जो कि जुड़े नहीं हैं और करण आपका और दर्शकों का स्वागत करती हूँ और उन्हें गांधी जयंती की हार्दिक शुभकामनाएं। साथ ही मैं Indian School of Public Policy का धन्यवाद करती हूँ क्योंकि आपने lokneeti के एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दे बिहेवियर साइंस को हिंदी में चर्चित करने का निर्णय लेकर मेरी समझ में लोकतंत्र को सम्मानित किया है, तो उसके लिए मेरी तरफ से ISPP को बहुत बड़ा धन्यवाद। देखिए, मैं अपने अनुभवी पैनलिस्ट से चर्चा करने के लिए बहुत उत्सुक हूँ, लेकिन अगर नीति आपकी अनुमति हो तो उनके बारे में दो पंक्तियाँ जोड़ना चाहूँगी ताकि दर्शकों को थोड़ा और उनके बारे में बैकग्राउंड मिले। डॉक्टर शर्मा जो कि हमारे साथ जुड़ेंगे, उनकी बिहेवियर साइंस में दिलचस्पी अमेरिका में अपनी PhD के दौरान पैदा हुई, जिसके बाद से उनका यही प्रयास रहा है कि बिहेवियर साइंस को IAS अधिकारियों के काम में कैसे शामिल किया जाए। तो जब भी वो हमें जुड़ेंगे तो हम उनसे इस विषय में बात करेंगे। Karan Arora, जैसे आपने बताया, बीस्ट नाम की एक संस्था के संस्थापक हैं। बीस्ट का मैं आपको मतलब बता दूं दर्शकों, behavioural economics and science team, और उनका भी प्रयास यही है कि बिहेवियर साइंस को lokneeti की समस्याओं के हल में कैसे इस्तेमाल किया जाए। लेकिन करण जी का ये भी प्रयास रहा है कि बिहेवियर साइंस को युवाओं से कैसे जोड़ा जाए। तो हम करण जी से उस विषय में ज़्यादा बातचीत करेंगे। बनता तो नहीं है, लेकिन शिखा अगर आपकी अनुमति हो तो दो पंक्तियां मैं BIU के बारे में भी बताना चाहूँगी क्योंकि भारत के लिए बहुत गर्व की बात है। Behavioural insights unit Bharat की पहली और एशिया की पहली बिहेवियरल इनसाइट्स यूनिट है जो कि NITI Aayog में संस्थापित है, जहां मैं Senior Advisor हूं। और हमारा प्रयास है कि हम भारत सरकार में बिहेवियर साइंस को संस्थागत मतलब इंस्टीट्यूशनलाइज करते हुए कुछ ऐसा करें कि lokneeti के सवालों का जवाब हम लोक में ढूंढें, लोगों में ढूंढें। तो ये थोड़ा सा मैं दो पंक्तियों का थोड़ा अधिक कॉन्टेक्स्ट देना चाहती थी अपने दर्शकों को, लेकिन और विलंब नहीं करना चाहूँगी। करण है हमारे साथ, तो उनसे मैं शुरू करती हूँ, अगर करण और आपकी अनुमति हो तो। करण, बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ इस मंच पर जुड़ने के लिए। मुझे बहुत गर्व है आपसे बात करने के लिए। मैंने बीस्ट का काम देखा है, आप बहुत उम्दा काम कर रहे हैं पॉलिसी और नॉन पॉलिसी क्षेत्र में। अगर आप हमें, हमारे दर्शकों को बता पाए बहुत सरल भाषा में कि बिहेवियर साइंस का मतलब क्या है, वन, और दूसरा पिछले 8 से 10 सालों में ये शब्द इतना चर्चित क्यों रहा है? करण, अगर आप इन दो चीज़ों पर टिप्पणी दे पाएँ तो बहुत बेहतर।
Perfect. Thank you. Thank you so much, Cheistha, for the introduction. Thank you, Dr. Neeti. And really happy to be here. Welcome, everyone. तो ये actually बहुत important question है <laughs> जो आपने मुझसे पूछा है कि मेरे सारे students भी मुझसे यही पूछते हैं कि behavioral science है क्या, and हमारे सारे जो clients हैं private sector में भी वो भी हमसे पूछते हैं कि behavioral science है क्या। And मैं actually इसका define करने में ही behavioral insight use करता हूँ because I try to make it very simple. So if you actually just turn the words around, behavioral science is nothing but the science of human behavior. So put very simply, <laughs> behavioral science is nothing but the science of human behavior. And it's an umbrella term. जो भी sciences हैं जो human behavior को analyze करते हैं, human behavior को predict करते हैं, human behavior को change करने की कोशिश करते हैं, वो सारी अभी broadly behavioral science के अंदर आ जाती हैं। So for example, sociology, psychology, economics, neuroscience, cognitive science, biology. So behavioral science is very interdisciplinary, right? And ये सारी subjects जो human behavior, इनका main core module human behavior है, understanding and change, वो सारी broadly behavioral science के अंदर आ जाती है। But really, if we come to the core of behavioral science की key insight इस subject का क्या है, वो really ये है कि जो human decision making है, जो हमारी capability है as human decision makers, is very limited, right? So I think 200 साल करीब till the late 1900s, we used to analyze human behavior as if we are all very rational. तो हम सारी information collect करते हैं जब हम कोई भी decision ले रहे हो, whether it's about our college that we want to go to, the amount of money we want to save, healthcare plan, right? So हम काफ़ी multiple sources of information को integrate करते हैं, हम वो decisions लेते हैं जो हमारे best interest में हैं, हम सिर्फ हमारे बारे में ही सोचते हैं। अगर हमने कोई प्लान बनाया है तो हम उनके साथ स्टिक करते हैं, right? So this was really the core of the person we used to study. This is the person I studied, as a young economist. And जब मैं ये पढ़ रहा था मुझे खुद लग रहा था कि जो लोग मेरे अराउंड हैं वो ऐसे तो बिहेव करते नहीं हैं। तो starting in the late 1900s, बहुत एक्सपेरिमेंट्स कंडक्ट हुए in psychology, particularly in relation to economics. And उन लोगों ने एक्चुअली दिखाया कि हमारी जो डिसीजन मेकिंग है उसमें बहुत लिमिटेशंस हैं, limitations related to time, effort, attention, the cognitive processing of the brain. And because of these limitations, we use a lot of shortcuts, and these shortcuts lead to errors, right? And that really is the key insight, of the behavioral sciences, especially when it comes to applied. And so that's really, the definition of behavioral science. And why people are talking about it so much is because public policy is built on our understanding of human behavior, right? तो जब ये रिसर्च कंडक्ट हुआ और जब ये शॉकिंग फाइंडिंग्स बाहर आई कि एक्चुअली लोग इतने रैशनल है नहीं, बहुत फेयरली इरैशनल है या उनकी लिमिटेशंस हैं, तो पहले तो ये एकेडमिया में बहुत बड़ी बात हुई कि हमने जो मॉडल्स बनाए हैं रिलेटेड टू बिहेवियरल चेंज, कि हम किसी को फाइन करें या किसी को फाइनेंशियल इंसेंटिव दें, these are built on the fact that people optimize rationally. But if they don't do that, then these things will not work. And which is why it created a lot of stir within academia and slowly started to get incorporated, starting in public policy. So the US and UK, जिन्होंने अपनी first behavioral insights units बनाई, जिन्होंने behavioral scientists को hire करा, quick wins लेकर आए, उन्होंने दिखाया कि साइंस का इम्पैक्ट कितना ब्रॉड है when it comes to taxation, health, police reform, nutrition, vaccination, etc., etc. Right? So a lot of very famous case studies built around the idea of nudge, where you can create behavioral change for low cost and you can actually leverage some of the behavioral influences in people's decision making. तो जब उनका impact बहुत public policy में दिखा, तो फिर उसके बाद I think now more than 130 countries have behavioral insights units, and it's been fairly democratized across the world in public policy. And the entire idea is कि अब हमारे पास और बहुत tools हैं जो traditional tools नहीं होते हैं कि हम लोगों को actually motivate करें, incentivize करें that they actually follow the behaviors which are beneficial for them and also beneficial for society. So broadly, that's a quick introduction to behavioral science. And people are not rational, <laughs> people have limitations, and we can actually use this to create positive change.
बहुत बहुत धन्यवाद करण। वो ये बहुत ही महत्वपूर्ण और सरल भाषा में आपने समझाया है कि बिहेवियर साइंस क्या है। अगर मैं इसे प्रयास करूं, चेष्टा करूं और भी सरल बनाने की, अगर आप कोई एक उदाहरण ले पाएँ, बहुत ही सरल सा उदाहरण जिस पर बीस्ट ने शायद काम किया हो, और अगर आप दर्शकों को समझा पाए कि उस उलझन को पहले कैसे सुलझाते थे और अब बिहेवियर साइंस के माध्यम से अब कैसे सुलझाया जा रहा है, तो उस पर अगर आप थोड़ी रोशनी डाल पाएँ तो हमारा बहुत बेहतर रहेगा।
Yeah, definitely, for sure. So हमने काफ़ी हमारा काम education and finance में करा हुआ है इंडिया में, and we've actually worked with Ujjivan Small Finance Bank, for example. And हमने उनके साथ बहुत large scale study करी थी एक, क्योंकि the bank went from being just a lender to a full-blown banking institution. And उनकी जो sales team थी, for example, जो poorer neighborhoods में जाती थी, लोगों को financial education देती थी, products बेचती थी, and Used to onboard them for different financial products which benefit them in the long run. उनका काफ़ी हमें behaviors change करने थे। <laughs> तो ये I think around 600 से 800 लोग थे across the country who spoke different languages, different experiences. And traditionally, of course, what we would do is कि हम कोई monetary incentive दें कि अब हमने नए products add करे हैं और अगर आप rural areas में जा रहे हो जब financial education low है तो हम आपको extra monetary incentive देंगे for each person or each product. But of course, when we were brought on board, some of these things were working, but they were limited, right? And हमने उसको behavioral angle से analyze करा। तो for example, हमने देखा कि कैसे हम social norms को use कर सकते हैं within the sales team. So creation of a competition, for example, where basis everybody's performance, there are a few people, essentially who rank higher or lower, etc. And they act as mascots, right? So जैसे IPL का cap होता है top batsman का, <laughs> वैसा हम एक IPL का cap बना सकते हैं for a salesperson and use him as a mascot for someone who's showing this behavior, right? And the insight here, of course, is that we are highly influenced by our neighbors, जो हमारे दोस्त करते हैं, जो हमारे colleagues करते हैं, and अगर हम उनके behaviors को ज़्यादा salient बनाएंगे, ज़्यादा आपके in your face बनाएंगे, forward लेकर आएंगे, तो it's more likely that people will involve. So this is one example where the traditional tools of just giving money or putting a fine or banning behavior may work, but have its limitations. लेकिन आप काफ़ी और influences भी integrate कर सकते
धन्यवाद करण, ये बहुत ही दिलचस्प तरीके से आपने एक समझाया है कि बिहेवियर साइंस को कैसे यूज़ करते हैं। शायद जैसे हम थोड़ा और आगे बढ़े webinar में, मैं भी दर्शकों से कुछ शेयर करूंगी कि BIU में हम कैसे प्रोजेक्ट्स ले चुके हैं सरकार के साथ, केंद्रीय सरकार और स्टेट्स गवर्नमेंट के साथ कुछ पॉलिसी इश्यूज सॉल्व करने के लिए। कर मैं एक बात जानना चाहूँगी आपसे, आपने डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे ये बोला है कि आपकी ये रुचि है कि आप बिहेवियर साइंस को युवाओं तक लेकर जाएं और उनके माध्यम से lokneeti के जो चैलेंजेस हैं उनको सॉल्व करें। तो उसकी गहराइयों में हम जाएंगे। सबसे पहले मैं आपसे उस बारे में ये पूछूंगी कि आपको क्यों लगता है कि वो महत्वपूर्ण भी है, क्यों हमें बिहेवियर साइंस को युवाओं तक लेकर जाना चाहिए, और अगर आपके कुछ सफलतापूर्वक प्रयास रहे हैं उस दिशा में तो आप प्लीज़ हमारे साथ शेयर कीजिए।
हैं। Definitely. So behavioral science is a new subject. <laughs> It's a nascent field. तो ये नया सब्जेक्ट है और जैसे मैंने बोला था कि 200 साल की जो हमारी थिंकिंग थी in terms of how people behave and choose, इसको हिला दिया था a lot of these behavioral insights. And a lot of the fields that we study in our class as youngsters, economics, for example, which is public policy is built entirely around, ये पूरा field ही change हो गया है ना, क्योंकि economics अब 3 areas में split हो गया है। One is normative, which is entirely around modeling.
One is descriptive. This is how people actually behave in the real world. And third is prescriptive, right? So how can we actually create interventions to behavioral change करे ground level? तो जो हमारे future economists हैं, applied practitioners हैं, whether they're in banking, finance, public policy, marketing, research, all of them at the end of the day work with human behavior, right? And it's very important for them to know now, I feel, to really incorporate these insights so that the tools that they have are updated, right? And they're not the older tools that they're still using. And उनके साथ उनको use करके they can make even more of an impact personally and also around the world. And at BEAST, of course, this story is very personal क्योंकि मेरी खुद की ये journey थी जब जैसे मैंने बोला कि after college मैं वॉरिक किया behavioral economics पढ़ने, जहाँ मैंने वॉरिक behavioral insights team भी establish करी, जहाँ हम सब youngsters use कर रहे थे science को positive behavioral change ground level पे initiate करने के लिए. And a lot of our policy problems now are behavioral change that it's up to us to solve, like climate change, environmental degradation, etc. It's the behavioral problems, and the young have to solve these problems. So it's very important for us to have the right tools. And हमारे online courses हैं, हमारे students school से भी पढ़ रहे हैं अब behavioral economics, college में भी पढ़ रहे हैं, and हमारी audience young, old, बिल्कुल mixed है. हम लोगों ने workshops करे हुए हैं at some of the leading colleges across the country. So yeah, it's one of our visions to democratize behavioral economics, and of course, even ISPP has been at the forefront of that by introducing the science to future policymakers.
बहुत बढ़िया। अगर आपकी अनुमति हो मैं 2 मिनट ले लूँ, अगर उसमें ये भी बता दूँ दर्शकों को कि हमने भी एक हाल ही में ऐसे ही आप जैसे लोगों से प्रेरणा लेके एक कार्यक्रम शुरू किया है जिसका नाम है behavioural insights for policy fellowship. Bharat में पहली बार है, जहां जैसे आपने बोला युवाओं को हम असल प्रोजेक्ट्स में लाते हैं, उनको ट्रेनिंग देते हैं, सरकार के साथ काम करवाते हैं। 3 महीने की फेलोशिप है, ताकि वो जब निकलें तो जो जैसे कि आप कह रहे हैं वो सशक्त हों इस फील्ड में, ताकि वो lokneeti में कंट्रीब्यूट कर पाएँ। करण, मेरा आपसे एक सवाल है, अब बढ़ते हुए इस बिहेवियर साइंस का उपयोग lokneeti में उस क्षेत्र में अगर हम घुसें तो अगर मेरी समझ में जितना भी मेरा छोटा बहुत एक्सपीरियंस रहा है सरकार के साथ, सरकार एक अपनी गति पर चलती है, अपनी स्पीड पर चलती है, बहुत सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए, बहुत सारे वेरिएबल्स उनके पास रहते हैं। साथ ही में बिहेवियर साइंस जो कि साइंस है, आपने बोला सिर्फ लॉजिक पे नहीं है, उसके पीछे पूरी एक दृढ़ साइंस है। अगर उसको हमें ज़मीन पर लाना है, उसकी निठरता मेंटेन करते हुए, उसकी रिगर मेंटेन करते हुए, जिसमें टाइम लगता है। अगर आप पूरा एक एक्सपेरिमेंट करें, उसको पूरे एक साइंटिफिक तरीके से करें, तो वो 2-3 हफ्ते की बात नहीं है, वो 6 से 9 महीने की बात है, जब तक lokneeti नहीं रुकती, सरकार नहीं रुकती। तो ये जो दो आपस में उलझे हुए ऑलमोस्ट आप ऑब्जेक्टिव्स कह लीजिए सरकार के, lokneeti के वर्सेस बिहेवियर साइंस की निठरता के, आपके अनुभव में कभी आप ऐसी परिस्थिति में आए हैं, और अगर आए हैं तो आपने इसे कैसे सॉल्व करने का प्रयास किया है?
तो मुझे लगता है कि applied behavioral science is very broad. I don't think behavioral science is slow. <laughs> It's built entirely around quick experimentation. So मतलब मैं समझता हूँ कि definitely getting time bound results is one thing that perhaps matters for policy institutions. But जैसे हम experience देखें internationally, जो international nudge units हैं, there are various projects where the results come very fast. For example, if you want to motivate people to pay tax on time, उसका सिर्फ एक ही पीरियड होता है, तो अगर वहाँ पर आप behavioral science and nudges implement करेंगे तो उसका रिजल्ट बहुत ही जल्दी आ जाता है। And then there are other problems. For example, if you talk about स्वच्छ भारत, which takes a much longer period of time. So I don't see this as a challenge. I really think that it's really the approach of the behavioral scientists and the team, and how you can really balance with the goals essentially of the policymakers. So मेरी experience में, there's a lot of science which can be implemented without experimentation as well. If that's not what you're looking at. And of course, more longer run behavioral change require longer run projects. And I do think there is scope for that. So I really think it's about balancing, right? Where you do the quick projects to get results, but at the same time, आपको learnings लेके longer term projects में भी उसको use करते हैं. So that's our approach.
अच्छा,
Yeah.
मैं यहाँ पे, मेरी तो जानकारी बहुत बहुत ही सीमित है इस क्षेत्र में, बट आप हमें और दर्शकों को बताएं, श्रोतागण को बताएं कि जहां तक मुझे पता है कि कुछ टूल होता है जैसे नज का, जैसे जिसके थ्रू आप बहुत ही इमीडिएट इम्पैक्ट भी आप देख सकते हैं। और जैसे देखा गया कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी जब वो एक झाड़ू उठा के सफाई करने लगे तो ये सभी को एक प्रेरणा आई कि जब हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं। जब कोविड का समय था तो बहुत लोगों ने बोला कि भाई दिया जलाना, थाली बजाना बकवास है, पर हमारा ऐसा मानना है कि उन्होंने दो चीज की। उन्होंने एक तो लोगों को जागरूक किया इस कोविड के विषय में, दूसरा वो सभी को एक बोलते हैं ना वो गांधी जी के शब्दों में कि छोटे से अपने एक्शन के थ्रू ने सबको एक झझोक दिया कि भाई हेल्थ वर्कर्स हैं, आपको उनको सेलिब्रेट करना है, आपको उनको हौसला प्रदान करना है। तो मेरा ऐसा मानना है कि बहुत टूल्स होती होंगी बिहेवियरल साइंसेज में जो आपको इस तरह के इम्पैक्ट्स को देखा जाए कि पॉलिसी की इम्पैक्ट को बहुत जल्दी गति दे सकते हैं, गति प्रदान कर सकते हैं। तो यदि इस पे आप लोग कुछ बता पाए तो बहुत बहुत आभार होगा आपका।
करण, आप लेना चाहेंगे सवाल पहले, फिर मैं आ सकती
Yeah, definitely. So, nudge is the most famous idea. And the reason it's so famous is because nudges typically affect very fast. And जो policy problems होते हैं, for example, communications based, जैसे डॉक्टर नीति ने भी स्टेट करा, उसमें इनका impact immediately आ जाता है। जैसे कि अगर हमें किसी को, जैसे मैंने टैक्स रिपेमेंट का एग्जाम्पल दिया था, अगर आप उनको बताओगे कि आपके नेबरहुड में फॉर एग्जाम्पल इतने इतने लोग टाइम पे पे कर रहे हैं and you are lagging behind, so again you can use social norm to create immediate impact. Recently मैंने एक बहुत इंटरेस्टिंग स्टडी भी देखी थी न्यू दिल्ली में, जहाँ पर they wanted to reduce energy consumption at the household level, and her household को इंफॉर्मेशन मिली थी regarding their own energy and also what their neighbors were doing, right? And again, using social norms, using a nudge to tell them कि you are doing worse than your neighbors, आपके neighbors actually ज़्यादा अच्छा behave कर रहे हैं आपसे, and इसका impact immediately आ गया था। So from the start of the intervention, over 1 month, starting next month onwards, there was already a big reduction in energy consumption. And the conclusion, was that it was actually equal to a large increase in tariff. So as a policymaker, अगर आपको tariff increase करना है, which is a more difficult policy <laughs> to implement and you can have more backlash. Here you've used a nudge, which is much simpler, and इसका impact immediately आ गया. So communication, motivation, a lot of these nudges typically have immediate.
हूँ। धन्यवाद करण। नीति, अगर आपकी अनुमति हो तो इस पर अगर मैं टिप्पणी दे दूँ थोड़ी सी।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
जैसा आपने भी बिल्कुल ठीक तरीके से पहचाना, नज बहुत चीज़ों में से एक चीज़ है जो कि बिहेवियर साइंस में कर सकते हैं और इस क्षेत्र में कर सकते हैं लोगों का बिहेवियर चेंज करने के लिए, उनका व्यवहार चेंज करने के लिए। लेकिन अगर मैं आपकी अनुमति से अगर समझा भी पाऊँ कि हमारे सामने हर क्षण बहुत सारे चॉइसेस रहते हैं जो हमें करने। अभी भी अगर आप देखिए, मैं स्क्रीन पे देख रही हूँ, मेरा चॉइस रहता है और ये डेलिबरेट चॉइस नहीं रहते हैं, बट ये चॉइस है कि मैं स्क्रीन में इधर देखूं या इधर देखूं, या मैं स्क्रीन के पीछे वाली दीवार को देखूं, राइट। लेकिन स्क्रीन से जो ऊर्जा आ रही है, स्क्रीन में जो कलर आ रहे हैं, वो मुझे अपनी तरफ आकर्षित कर रहे हैं। इसको हम कहते हैं चॉइस आर्किटेक्चर, कि ये डिफरेंट चॉइसेस हैं जो मेरे पास हैं, अभी मेरी नज़रों के सामने चॉइसेस हैं कि कहाँ कहाँ वो देख पाएँ। नज से हम क्या करते हैं, सिंपली बिना कुछ ज़्यादा छेड़छाड़ किए, और मैं बहुत ही मतलब सरल तरीके से समझा रही हूँ, लेकिन बिना ज़्यादा छेड़छाड़ किए क्या हम किसी इंसान की चॉइस को उस तरफ ले जा सकते हैं जहाँ हम चाहते हैं वो जाए। जैसे कि करण जी ने भी उदाहरण दिया, लेकिन अगर मैं दूसरा उदाहरण दूँ तो कि अगर आप जाएँ ग्रोसरी मार्केट में जहाँ पे सब्जियाँ पड़ी होती हैं, और अगर आप चाहते हैं कि कोई इंसान सैंडविच कम लेकर सेब ज़्यादा खरीदे, तो उसका एक बहुत सरल नज है कि आप उनकी आँख की स्तर पर सेब रखिए, सैंडविच ना रखिए। तो अब ये नहीं, आपने ऐसा नहीं किया है कि आपने सेब को सस्ता बना दिया है, और आपने ये नहीं किया कि आपने सेब पे गोल्डन पेंट कर दिया, वो दूसरे इंसेंटिव्स हो गए। नज में हम इंसेंटिव्स नहीं बदलते, नज में हम कुछ अलग, जैसे मैंने बोला ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करते, नज में हम उसी स्थिति में थोड़ा सा परिवर्तन करके आपने उनकी चॉइस को बदल दिया, तो वो हो गया नज, अगर ऐसे समझाया जाए तो।
बहुत बहुत ही सरलता पूर्वक आपने करण जी ने समझाया। और इस प्रोग्राम lokneeti के माध्यम से यही हमारा उद्देश्य है, हमारी कामना है कि देखिए public policy जो एक विषय है वो बस एक ना कि बस नीति नियम समझ के आप समझ पाएंगे, ना ही केवल आप डेटा से समझ पाएंगे, पर ना ही आप केवल बिहेवियरल इकोनॉमिक्स से समझ पाएंगे। सो ये सभी अलग अलग डिसिप्लिन है, पर आपको इसके लिए सभी इन क्षेत्रों की जानकारी चाहिए कि आप उसको फिर पॉलिसी में कैसे आप इम्प्लीमेंट कर पाए। तो इस प्रोग्राम के माध्यम से हम चाहें, हमारी यही कोशिश है कि एक्सपर्ट्स करण जी जैसे, चेष्टा जी जैसे और बहुत ही अलग अलग लोग, अलग अलग जो हमारी 6 डिसिप्लिन है उसमें से ला करके ये आपको क्रिटिकल थिंकिंग प्रदान करे, मतलब आप एक सोच पाए कि भाई लोकल प्रॉब्लम्स कैसे सुलझाया जा सकता है। मुझे याद है कि मैं बहुत पहले एक ट्रेनिंग कर रही थी और मैं एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के लोगों की ट्रेनिंग कर रही थी, और उनमें एक प्रॉब्लम थी कि लोग उनको इंसेंटिव नहीं, आपने इंसेंटिव की बात की तो मुझे याद आया वो उस उदाहरण का कि इंसेंटिव नहीं है कि वो टाइम पे आए या अच्छा परफॉर्म करे। पीएसयूज में खासकर ये दिक्कतें होती हैं। फिर उन्होंने बोला मैडम नीति आप बोल रही इंसेंटिव्स की बात कर रही हैं, हम पैसा नहीं दे सकते, हम PSU हैं, हम we can't give money as a reward. तब मैंने उनको समझाया कि भाई मनी बस रिवॉर्ड नहीं होता है, आप एक बोर्ड लगा सकते हैं, आप बस बेस्ट एम्प्लॉय का नाम लगा सकते हैं वहां पे, वो भी एक तरह का you can play around with performance by just displaying good behaviour.
And that is also a way of incentivizing people. So incentives also can come in many forms. और मुझे शर्मा सर से बात हो रही थी, वो बता रहे थे कि नज भी बहुत प्रकार से पॉलिसी में यूज किया गया है। चेष्टा, आप मुझे करेक्ट कीजिए अगर मैं गलत समझ गई हूँ तो। पर वो बता रहे थे कि जैसे आप रेड लाइन या येलो लाइन लगाते हैं, उसके पीछे भी एक साइंस है। तो इस पे बारे में कुछ बताएंगी कि जो शायद पहले 2014 के पहले भी किस तरह की पॉलिसीज में बिहेवियरल इकोनॉमिक्स यूज हो रहा था, आप या करण जी बताएं, और कैसे आपको लगा कि अब इस दिशा में क्या परिवर्तन आया है?
अगर करण, अगर आपकी अनुमति हो तो मैं बता दूँ कि मेरे चेहरे पे ऑलमोस्ट एक बच्चे जैसी खुशी आ जाती है जब कोई lokneeti में बिहेवियर साइंस की बात करता है तो।
हाँ,
नीति, अब मैं आपको एक उदाहरण देती हूँ जो मेरे दिल के बड़े करीब है। आधार में बिहेवियर साइंस का कैसे इस्तेमाल हुआ। आप देखिएगा, आधार एक नंबर है, आधार एक कार्ड नहीं है। ये है उसका टेक्निकल डिटेल। आपका जितनी भी आधार की सुविधाएं हैं वो नंबर से लिंक्ड हैं, कार्ड की उसमें कोई सुविधा नहीं है। लेकिन जब आप इंडिया में जिसको हम अपनी लैंग्वेज में बोलेंगे, करण भी बोलेंगे, सोशल नॉर्म है जो आईडी के इर्द गिर्द, वो है कार्ड का। मतलब अगर आपके ज़बान से भी आईडी निकलेगा तो बिना कार्ड के निकलेगा नहीं। आप बोलिएगा आईडी, आप साथ में कार्ड बोलिएगा, तो आईडी कार्ड ही हमारे जहन में जो पिक्चर स्थापित है हमारे दिमाग में, वो आईडी कार्ड की है। तो ये हमारी, मैं आपको बता रही हूँ, 2009 में ये हमारी वार्तालाप हुआ था ऑफिस में कि अब हम क्या करें, हम कैसे नंबर को इस तरह से सिटीजन्स और 1.5 करोड़ सिटीजन्स को कैसे दें कि वो इसे अपना आईडी एक्सेप्ट करें, माने इसे अपना एक्सेप्ट, because अगर सिटीजन्स नहीं मानेंगे तो क्या करेंगे। आप देखिएगा, इसमें हमने बहुत ही, अगर मैं बोलूँ, चालाकी से किया कि अगर हमें पैसा बचाना था, अगर हमें तेज़ करना था, तो हम मोबाइल पे SMS कर सकते थे आपको आधार, उससे भी आपको आधार नंबर मिल जाता और आपको सिर्फ वही चाहिए। हमने चिट्ठी क्यों भेजी और हमने चिट्ठी में वो फाड़ने वाला वो क्यों हिस्सा रखा कि आप वो फाड़ के अपने बटवे में रख पाएँ, ताकि आपको एहसास हो कि वो आपके पास आईडी कार्ड है। तो हमने देश में जो आईडी के इर्द गिर्द सोशल नॉर्म्स थे उसका अपने जैसे करण ने बोला, अपने फ़ायदे में इस्तेमाल करते हुए आधार को लोगों के करीब लेकर गए। तो ऐसे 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 छोटे छोटे, और ये छोटे नहीं, खैर ये तो काफ़ी बड़ा प्रयास हुआ सरकार का कि उन्होंने बहुत बहुत सरलता से उसका इस्तेमाल किया, बिहेवियर साइंस का इस्तेमाल किया एक बहुत बड़े नीति प्रोजेक्ट का। मैं आपको इसी हम लाइन में बात कर रहे हैं, मैं आप ये दर्शकों को ज़रूर बताना चाहूँगी, स्पेशली युवा दर्शकों को, कि हम 14 लोगों की टीम थी आधार में जब हमने ये काम किया, और हम में से कोई बिहेवियर साइंटिस्ट नहीं था, फिर भी हमने उसका इस्तेमाल किया। और ये मैं इसलिए आपको यहाँ पे बताना चाहती हूँ, ये almost as a piece of encouragement that आपको साइकोलॉजी स्टूडेंट या बिहेवियर साइंस स्टूडेंट होने की ज़रूरत नहीं है इंसानों को समझने के लिए, आपको उसमें दिलचस्पी होने की ज़रूरत है। और अब बहुत ऐसे टूल्स आ गए हैं ISPP के ज़रिए, करण जी ने जैसे बताया BEAST के ज़रिए, हमारी खुद की फेलोशिप है, ऐसे बहुत टूल्स रेडिली अवेलेबल हैं कि आपको एक पूरा मास्टर्स या पूरा PhD करने की ज़रूरत नहीं है, ताकि आप उसमें कॉन्फिडेंस से बोल पाए कि जी मैं इंसान को समझता हूँ, मैं इंसानी व्यवहार को समझता हूँ। तो आप कभी भी किसी को ये अनुमति ना दीजिए कि कोई आपको ये बोल पाए कि क्योंकि आपने ये नहीं पढ़ा इसलिए आप इस पर टिप्पणी नहीं दे सकते। ऐसा हमने बहुत बड़ा प्रोजेक्ट कर दिया बिना किसी भी फॉर्मल ट्रेनिंग के, तो अब तो बहुत ट्रेनिंग्स अवेलेबल हैं।
चेष्टा जी, बहुत बहुत अच्छा लगा आपसे सुन के ये बात। और I think नई जो NEP policy भी जो सरकार की आई वो इसी दिशा की तरफ है कि कहीं ना कहीं हमारे इंडिया में एक बहुत एक धारणा बन गई है कि आपको ग्रेजुएट होना पड़ेगा एक पर्टिकुलर नौकरी के लिए, तो हमने स्किल पे ध्यान नहीं दिया। हमने, सॉरी मैं मुद्दे से अलग जा रही हूँ, पर इसी क्रम में बताना चाहूंगी कि स्किल पे ध्यान नहीं दिया हमने, डिग्रीज पे ध्यान दी। पर ISPP के माध्यम से जो lokneeti program है वो आपको स्किल्स पे ध्यान दे रही है और क्रिटिकल थिंकिंग, जैसे चेष्टा जी ने बात की, इंसान को समझने की बात की, तो उसी दिशा में हम बढ़ रहे हैं, हमारा प्रयास है। और करण जी और चेष्टा जी, आप बताएं कि दर्शकगण काफी टाइम से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, कुछ सवाल है तो हम आगे बढ़ें, नहीं तो अगर हम दर्शकगण से सवाल लेना चाहते हैं तो प्लीज अपना सवाल आप चैट बॉक्स में लिखिए। और आज बहुत ही दो उम्दा एक्सपर्ट्स हैं आपके सामने जो हमारे सवालों का जवाब देंगे। शर्मा सर अभी तक जुड़ नहीं पाए हैं, मैं समझ सकती हूँ वो काफी एक जिम्मेदारी के पोजीशन में हैं, पर मैं आपको ये जरूर विश्वास दिलाऊंगी कि यदि आप lokneeti program करेंगे और तो उसमें जरूर सर आएंगे अपने एक्सपीरियंस से जुड़ने के लिए, और हम कोशिश करेंगे, प्रयास करेंगे कि एक और कुछ इस टाइप का webinar करें उनके साथ। पर अगर कुछ सवाल है शर्मा सर के लिए भी आप प्लीज लिखिए और उसका आंसर्स भी हम आप तक पहुंचा पाएंगे यदि चेष्टा जी और करण जी उसका जवाब ना दे पाए तो। कुछ सवाल हमारे अगर श्रोतागण की तरफ से हो।
एक सवाल है चेष्टा जी और Karan ji. I would like to know how do you understand interplay between behavioral economics and law? How and to what extent BE plays role in the framing of enforcement of law? Tanya पूछ रही हैं, एक मेरी भी स्टूडेंट थी तान्या श्रॉफ, मुझे पता नहीं ये सेम है या कोई अलग है, पर पहले आप बताना चाहेंगे इस पे कुछ कि enforcement of law में कैसे इसका यूज होता है बिहेवियरल इकोनॉमिक्स का? करण जी या चेष्टा जी, आप दोनों में।
Yeah, definitely.
ji ji.
So I think actually behavioral law. So Tanya, I would suggest looking at Cass Sunstein. He's of course a big academic in Harvard. And उन्होंने actually काफी research करा हुआ है behavioral law और उसके पूरे overlap पे. But in terms of application, बहुत बहुत interesting ways हैं in which laws can be enforced using behavioral science. For example, increasing turn-up rates for people who have fines at courts. A lot of text-based nudges have been sent using more advanced techniques like data science. तो लोगों का background देख के, लोगों का geo location देख के, सही time of day देख के, लोगों को reminder भेजना when they are due to come to court, for example, is one way in which the enforcement of law has helped. Second is personalization. Actually, one very interesting area is getting fines for people who speed. और ये बहुत interesting actually एक project था जहाँ पर आपकी कार की फोटो खींची जाती है और आपको भेजी जाती है फोटो और उसमें लिखा होता है कि ये आप हैं जो स्पीड कर रहे हैं। <laughs> तो essentially, in a very strong way, वो आपके माइंड में रिग्रेट enforce करने की कोशिश करते हैं, ओनरशिप इन्फोर्स करने की कोशिश करते हैं। And this way, they motivate you to actually fix your behavior and perhaps also pay the fine, etc., and other things. So in terms of personalization of law interventions, motivating people to show up, the framing of law, कि ये आप कर सकते हैं या अगर आप नहीं करेंगे तो आपका क्या loss है. So even the way the law is framed can actually have a big impact. And you can see one example also through Brexit, actually the way you pose the question, who should you reduce the right to vote or should you give the right to vote? Both of these things can get drastically different answers. So the framing of the law, whether it's positive or negative, even this can have a huge impact. So framing of laws, motivating change and personalization. I say these are some of the areas where behavioral economics has been used.
Thank you so much Karan. Cheshta ji, आपके कुछ अगर सवाल हो तो, अगर आपको कुछ जवाब हो, आप कुछ अगर शेयर करना चाहेंगी।
उस पर नीति एक ही पंक्ति सिर्फ मैं ऐड करूँगी जो करण ने बहुत सरलता से समझा दिया। इस एक तो हो गया फ्रेमिंग कि आप लॉ को प्रस्तुत कैसे करें ताकि उस लॉ की इम्प्लीमेंटेशन ज़्यादा सशक्त रहे। दूसरा हो गया लॉ बनाते वक्त भी आप अपनी इंसानी समझ को कैसे इस्तेमाल करें ताकि उस लॉ वो पहले से ही आप ये सोच में रखिए कि वो लॉ को प्रस्तुति का पे वो डिपेंडेंट ना रहे, वो उसी डायरेक्शन में जाए जहाँ पे ह्यूमन माइंड ऑलरेडी वायर्ड होता है। जैसे करण ने भी छोटा सा एग्जांपल बताया कि अगर हमें पता है कि सिगरेट का, मैं उदाहरण के तौर पर बता रही हूँ, अगर सिगरेट के सबसे बड़े कंज्यूमर हैं यंग लोग जो कि कॉलेज में जाते हैं क्योंकि वो कूल चीज़ है करने के लिए, और अगर आपने उस पर जो लेबल डाला है, जो लीगल वार्निंग डाला है, उसमें अगर आप कोई 40 या 50 साल के आदमी को दिखा रहे हैं जिसको <coughs> थ्रोट कैंसर हो गया है या कोई बीमारी हो गई है, तो उनका ये जो उनका अवेलेबिलिटी बायस नहीं रहता है, उनको वो रिलेट ही नहीं कर पाते हैं कि हमको भी ये हो सकता है। क्योंकि ऑप्टिमिज्म, हम हमेशा जो खतरा होता है किसी चीज़ का वो अपने पे सबसे लास्ट देखते हैं, स्पेशली अगर जिसके थ्रू आप हमें बता रहे हो, अगर वो इंसान हमारे जैसा नहीं दिखता। तो ऐसी भी तरीके होते हैं कि आप जब लॉ बनाएं ही तब आप अपनी समझ इंसानी व्यवहार के बारे में लॉ के डिज़ाइन में डालिए।
And एक और point I'd like to add here, जो पता नहीं हमारे व्यूअर्स ने सोचा कि नहीं, कि जो जजेस होते हैं वो भी ह्यूमंस होते हैं। <laughs> तो one very interesting application in law is the biases of judges. ये जो लॉ बना रहे हैं, are they combating their biases? और जब ये जजमेंट दे रहे हैं, are they getting driven by stereotypes and social norms? That's another very interesting area of how we can create their decision environment around them by giving them information to combat these biases and make better laws and also enforce it in the right way.
ये बहुत important.
Very very well said. मैं भी देख रही थी, मेरा जो रिसर्च जो रहा है वो कॉर्पोरेट गवर्नेंस और इंसॉल्वेंसी में रहा है। मैंने देखा है कि बिहेवियरल इकोनॉमिक्स वहाँ भी बहुत यूज हुआ है, और खासकर अभी मैं देख रही थी पर्सनल इंसॉल्वेंसी में बहुत यूज हुआ है देश के बाहर। और जैसे आपने बात की कि देखिए लॉ तो एक रिकॉर्ड्स है ही to discipline the society, but सभी चीज का आपको जवाब लॉ में नहीं देखना है, आपको लॉ के पहले ही देखना है। मतलब ऐसी सिचुएशन, एक सिविल सोसाइटी की जो कल्पना हम करते हैं, आज गांधी जयंती है और उस उसके आज इस विशेष दिन मैं कहना चाहूंगी कि जैसे महात्मा गांधी जी की जो कल्पना थी ग्राम समाज की, तो वो स्वराज, वो समाज तभी आएगा जब लॉ एज अ वेपन ना यूज हो, लॉ एज अ विप ना यूज हो, जाकि लॉ एज इनेबलर हो। तो वैसे इनेबलिंग लॉज तभी ड्राफ्ट होंगे जब ह्यूमन साइकोलॉजी को मद्देनजर रखते हुए लॉज बनेंगे और जो प्यूनिटिव लॉज हैं उसकी जरूरत भी ना पड़े इंसान को। तो बहुत चीजें हो सकती हैं। और देखिए, देश अभी नया नया इस डिसिप्लिन को का प्रयोग कर रहा है। और जैसे वो कहावत है ना कि काफिले बढ़ते गए और हिंदुस्तान बनता गया, वही चीज है कि लोग इससे जुड़ेंगे तब आगे देखेंगे कि और इस विषय की गहराई में हम जा पाएंगे। एक सवाल है एक हमारे श्रोता का कि with time as people become wise in policy to the policy makers nudge, how do policy makers deal with possibility of psychological reactance to the state's intervention?
Yeah, should I go?
इसका पहले करण जी, इसका अगर आप पहले हिंदी में अगर इसको आप सिंप्लीफाई कर पाएं हमारे श्रोताओं के लिए जो शायद हिंदी कम जानते हों या अंग्रेजी में शायद ना समझ पाएं। जी।
हाँ, तो I think ये क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि अगर हम नजेस को इम्प्लीमेंट करें, जैसे लोगों को बोले कि आपके नेबर्स ये कर रहे हैं एटसेट्रा एटसेट्रा, कभी कभी हमें इरिटेशन हो जाती है, हम उसको हमको लगता है कि आप हमें क्यों बता रहे हो एसेंशियली, तो एक नेगेटिव बिहेवियर आ सकता है वापस, जो I am sure हम काफ़ी टाइम्स एक्सपीरियंस भी करते हैं। मार्केटिंग कंपनीज <laughs> जब हमारे पीछे पड़ी रहती हैं तो वो स्लज बन जाता है। इसको स्लज भी हम बोलते हैं बहुत टाइम, जब आप नज इतना ज़्यादा कर दो कि वो बैकफायर कर जाता है, तो जो आप बिहेवियर प्रमोट करना चाहते हो लोग उल्टा करते हैं, बेसिकली रिएक्टेंस आती है। एंड I think ये रिएक्टेंस तब आती है जब of course the nudge is not designed in the right way, but most importantly जब आपका नज एंड आप जो नज हो रहा है उनका गोल is not aligned. क्योंकि अब काफ़ी रिसर्च ने दिखाया है कि citizens prefer to be nudged a lot of times. तो अगर फॉर एग्जांपल आप किसी को नज कर रहे हो कि वो पैसे ज़्यादा सेव करें या स्मोकिंग क्विट करें, एंड वो उनके बेस्ट इंटरेस्ट में है और उनकी मोटिवेशन है उसकी तरफ, and as a policy maker you are nudging them in the right direction, तो फिर ये बैकफायर इफेक्ट जो आता है कि वो बंदा दूसरा ही कुछ बिहेवियर करे, उसकी प्रोबेबिलिटी बहुत लेस हो जाती है। तो इसके अंदर the ethics of behavioural change आ जाता है, and how important it is to first understand the goals and to make sure कि वो नज गोल के साथ अलाइंड है, नहीं तो आपके साथ नहीं तो बैकफायर आता है।
बहुत धन्यवाद करण। आप कुछ कहना चाहेंगी चेष्टा जी इस सवाल पे?
जी, ज़्यादा नहीं, लेकिन अगर मैं कह पाऊँ इस पे बस इतना ही कि अगर आप कुछ भी ऐसा कर रहे हैं एज बिहेवियर साइंटिस्ट या एज पीपल जो बिहेवियर इंटरवेंशंस डिज़ाइन कर रहे हैं, और अगर आपके जो श्रोतागण हैं, आपके जो रिसीविंग एंड पे हैं, अगर वो समझ पा रहे हैं कि आप कुछ अलग कर रहे हैं उनके जीवन में, तो जैसे करण ने बोला, आपने इंटरवेंशन डिज़ाइन ही नहीं ठीक से किया है। जैसे हमने शुरू में भी बात करी कि अगर ये साइंस ही ऐसी है, और ये हम काफ़ी वार्तालाप करते हैं इन सर्कल्स में कि आपको जो बाहर वाला देखेगा वो बोलेगा इसमें आपने ऐसा क्या किया, ये तो बड़ा ऑब्वियस था, इसमें आपने क्या बदल दिया। लेकिन वही चीज़ें सफल होती हैं जिसमें पता ना चल पाए कि बदला क्या, लेकिन उससे आपकी चॉइसेस बदल रही हैं। तो अगर आपको पता चल रहा है कि कुछ बदल गया तो हमने अच्छा काम नहीं किया।
बहुत बहुत सही कहा। कुछ श्रोतागण जानना चाहते हैं, उनका काफी पर्सनल क्वेश्चंस है, कुछ इसमें मास्टर्स कर रहे हैं, कुछ श्रोतागण जानना चाहते हैं कुछ लिटरेचर क्या अवेलेबल है। तो हम ऐसा करेंगे कि हम आपको ये जब webinar का लिंक भेजेंगे अटेंडीज को, तो उसमें हम अपने स्पीकर्स से कुछ पूछ के आपको हम शेयर करेंगे। और I think सबसे अच्छा माध्यम तो होगा कि आप lokneeti program से जुड़िए, सबसे अच्छा तरीका होगा। पर तब भी हम इस webinar का जब लिंक भेजेंगे तो आपको अवश्य हम कुछ लिटरेचर का रेफरेंस लेके करण जी और चेष्टा जी से भेजेंगे। समय को ध्यान में रखते हुए हम देख रहे हैं कि 6 बजने जा रहा है और शनिवार की शाम है। क्या बताऊं, शनिवार की शाम तो कोई ज्ञान की बात तो नहीं सुनना चाहता है, बट बहुत ही अच्छा लगा कि आज समय निकाल के आप लोग हमारे साथ जुड़े इतने इम्पोर्टेंट इशू को डिस्कस करने के लिए।
<laughs>
देखिए, हम नए भारत के निर्माण की बात कर रहे हैं और नए भारत के निर्माण तभी हो पाएगी जब सभी लोग इस lokneeti की चर्चा में जुड़े। और हमारा यही उद्देश्य है, चाहे चेष्टा जी हो नीति आयोग के द्वारा जो बिहेवियरल यूनिट जो नीति आयोग स्थापित करने जा रही है, करण जी के बीस्ट ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, शर्मा जी आज नहीं है हमारे बीच में बट वो भी लगे हुए हैं, यथा प्रयास कर रहे हैं अपने कैडर में लोगों को जोड़ने का। तो मैं देख रही हूँ कि सरकार, समाज, सभी का और बाजार, तीनों की का यही यथा प्रयास है कि लोग पॉलिसी की चर्चा में जुड़े और आज तक जुड़ नहीं पाए, कहीं ना कहीं भाषा एक बाधा के रूप में आ गई है। आज गांधी दिवस है, गांधी जी स्वदेशी मूवमेंट शुरुआत की थी। हम नहीं बोलते कि हम यहाँ पे हिंदी को प्रमोट कर रहे हैं, पर हम क्या करना चाह रहे हैं इस कोर्स के माध्यम से कि नॉन इंग्लिश स्पीकर्स जो हैं, नॉन इंग्लिश स्पीकर्स वो अपने आप को कम ना समझें, वो शर्म ना समझें कि हम इस डिस्कोर्स में भाग नहीं ले सकते। तो शुरुआत हमने हिंदी से की है, आप अगर हमारे साथ बने रहेंगे तो यह एक क्रांति के रूप में आएगा। और देखिए कुछ साल में और भी वर्नाक्युलर लैंग्वेजेस में ISPP का यदि आपका साथ हमें मिला तो हम और भी लैंग्वेजेस में शुरू करेंगे। तो यही हमारा प्रयास है। और जाते जाते चेष्टा जी, करण जी, आपसे हम चाहेंगे कि आप अपनी कुछ क्लोजिंग रिमार्क्स दें। चेष्टा जी, पहले आपसे शुरू करें।
जी, सबसे पहले तो नीति जी वंस अगेन धन्यवाद आपका बहुत बहुत। मैं अपना आभार व्यक्त भी नहीं कर पाऊँगी। सबसे पहले इस मंच से जुड़ने के लिए, जैसे आप जानते हैं मेरा जुड़ाव ISPP से रहा है शुरू से, तो ये मेरे दिल के बहुत करीब है। दूसरा ऑफ कोर्स बिहेवियर साइंस के बारे में बात करके, जैसे मैंने बोला, भारत के लिए बहुत गर्वपूर्वक बात है जो हमने BIU NITI Aayog में स्थापित किया है, जो कि डेवलपिंग वर्ल्ड में सबसे पहला है, एशिया में सबसे पहला है। बट तीसरा और सबसे ज़्यादा जो मुझे प्रसन्नता मिल रही है इस विषय में चर्चा हिंदी में करके, और जैसा आपने बोला इसका ज़्यादा हिंदी भाषा से कुछ लेना देना नहीं है, ये मराठी में भी हो सकता था, ये बंगाली में भी हो सकता था, ये कन्नड़ा में भी हो सकता था, लेकिन अंग्रेज़ी से बाहर निकलकर हम इस विषय में बात कर रहे हैं। जी, एक तो कि ये विषय ज़्यादा श्रोतागण के पास पहुंचेगा, बट दूसरा और मेरी समझ में ज़्यादा इम्पोर्टेंट कि ये जो सब्जेक्ट है इसको भी ज़रूरत है अलग अलग व्यू पॉइंट्स, अलग अलग पर्सपेक्टिव्स की। जैसे कि मैंने कुछ सवाल भी देखे, मोहित ने पूछा कि बिहेवियर साइंस वेस्टर्न वर्ल्ड के बहुत सारे एग्जाम्पल्स, उदाहरण हैं, लेकिन भारत के संदर्भ में ज़्यादा लिटरेचर नहीं है। और ये सच्ची बात है और ये बहुत ही अनफॉर्चुनेट बात है कि भारत और एशिया के संदर्भ में बिहेवियर साइंस का ज़्यादा लिटरेचर नहीं है, क्योंकि ये फील्ड हमारी जो समझ है इंसानी व्यवहार के बारे में, हमने वेस्टर्न इंसानों को पढ़ के ये समझ बनाई है, हमने ये अभी तक ईस्टर्न इंसानों को पढ़कर ये समझ बनाई नहीं है। और ये समय है, सही समय है कि हम इस फील्ड को भी प्रजातंत्रीय करें, इस फील्ड को भी डेमोक्रेटाइज करें, ताकि जो हमारी समझ है इंसानों की, देखिए क्योंकि इंसान तो दुनिया में सिर्फ वेस्टर्नर्स नहीं हैं, ईस्टर्नर्स भी हैं, इंडियंस भी हैं, तो हम इस समझ को बढ़ाएं। और उस दिशा में मुझे लगता है हमने ये बहुत बहुत ही प्यारा पहला कदम लिया है कि हमने चर्चा हिंदी में शुरू करी है, और धीरे धीरे मेरा विश्वास है कि हम इस साइंस में भी हिंदी भाषी लोगों की समझ लाएंगे और अलग अलग भाषी लोगों की समझ लाएंगे। बट नीति, बहुत बहुत धन्यवाद। लास्ट चीज़ जो मैं अपने श्रोतागणों से बोलूँगी कि जो कि मैंने इस webinar में भी बोला कि अब बहुत रिसोर्सेज हैं, शायद करण जी के टाइम पे और मेरे टाइम पे शायद उतने ना हो कि हम इस फील्ड को समझ पाएँ। अब बहुत रिसोर्सेज हैं, ISPP के पास हैं, BEAST के पास हैं, BIU के पास हैं, Centre for Social and Behaviour Change के पास हैं। तो ये फील्ड बहुत बड़ा है, ये बिल्कुल सही समय है आपका इसमें घुसने का। आप लिंक्डइन पे जाइए, आप ट्विटर पे जाइए, आप डिफरेंट लोगों को फॉलो कीजिए। बहुत छोटी सी दुनिया है ये अभी भी, तो ये एकदम सही टाइम है इस दुनिया में घुसने का। 20-25 लोग हैं टोटल। आप उनसे रिश्ते बनाइए, सीखिए। सब बहुत खुले दिल से बात करना चाहते हैं। हम खुद and I am sure Karan भी इस बात से सहमत होंगे, हम खुद रोज़मर्रा में कम से कम 10-20 लोगों से बात करते हैं इस विषय के बारे में, युवाओं से बात करते हैं तो जो जुड़ना चाहते हैं। तो आप हाथ बढ़ाइए, बहुत लोग हैं हाथ पकड़ने के लिए। और मेरा वंस अगेन बहुत बहुत हार्दिक आभार मुझे इस मंच पर बुलाने के लिए नीति, धन्यवाद।
करण जी, आप कुछ।
Thank you so much. And मैं ये कहना चाहूँगा कि मेरा तो पर्पस ही ये है <laughs> of democratizing behavioral science, जैसे चेष्टा ने भी बोला था। एंड I think ये जो ISPP ने कोर्स बनाया है, you know हमारा मेरा तो गोल ही ये था कि मैं बिहेवियरल इकोनॉमिक्स, बिहेवियरल साइंस को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचा सकूँ, स्पेशली वो जो हैंड्स ऑन काम करते हैं बिहेवियरल चेंज प्रॉब्लम के साथ। And I think this is of course one of the best platforms to do that. And हमारी काफ़ी साइकोलॉजिकल इंसाइट्स हैं जो बहुत इंडियन हैं, जो अगर आप बुद्धिस्ट लिटरेचर देखो फॉर एग्जांपल, उसमें already present bias and hyperbolic discounting वगैरह जो हम लोगों ने वेस्ट में पढ़ा है उसके बारे में ऑलरेडी लिखा हुआ है। तो a lot of our own Indian literature is also so vast in terms of psychological insights and applied behavioral science. So I think in the classroom also, जब ये कोर्स चलेगा, I will definitely try and create these discussions as well कि हम इंडियन रिसर्च भी जो पुराना है बहुत रोबस्ट है in terms of actually understanding emotions and choices and behaviors. And of course, like Cheistha said, the time is now, for this science, it's changing the world. And इसका application सबसे ज़्यादा वही होना चाहिए जहाँ scope for impact ज़्यादा है. And I think as young practitioners, moving into public policy or other areas, of course, we can use this science to make an impact for India. And कोई interested है, I think काफ़ी questions आ रहे हैं, you can go to our website, Beast Global. We had one of the first behavioral economics online schools in the country. We were the first ones. तो मैंने देखा कुछ लोग behavioral finance में भी बहुत interested हैं, तो आप उसके बारे में भी पढ़ सकते हैं. And thank you again, Dr. Niti and the entire team. Bye.
Thank you. इसके साथ हम webinar के एंड में आते हैं और हम हर एक शनिवार 5 से 6 इसी तरह के webinars public policy के अलग अलग डिसिप्लिन को लेके आएंगे और आशा है कि आप जुड़े रहेंगे हमारे साथ, क्योंकि आप जो भी लिखते हैं कमेंट बॉक्स में हमको आपसे सीखने को मिल रहा है और आपको हमसे सीखने को मिलता है, ज्ञान का आदान प्रदान होता है। तो इसलिए आप जुड़े रहें और आप 5 से 6 शनिवार आशा है आप फिर आएंगे, जुड़ेंगे हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद चेष्टा जी, करण जी। जाते जाते गांधी जी की जयंती पे बस उनका एक कोट, एक अंग्रेजी में जो कोट है, in a gentle way you can shake the world. तो इसी ऑब्जेक्टिव के साथ हमारी छोटी सी प्रयास है, हमारा छोटा सा प्रयास है कि इन अ जेंटल वे हम भारत को इस तरह उसको शेक करें कि जो नए भारत का जो निर्माण हो वह स्वच्छ भारत हो और बहुत ही सशक्त भारत हो, जिससे पूरा विश्व एक उदाहरण के रूप में देख पाए। बहुत बहुत धन्यवाद हमारे एक्सपर्ट्स का, हमारे श्रोतागण का, हमारी टीम का, और मिलते हैं अगले शनिवार 5 से 6। नमस्कार।
धन्यवाद नीति।